स्टार्ट करो। टेस्ट नंबर वन क्वेश्चन देखो जरा, आज हम लोग क्या क्या डिस्कस करेंगे। कुछ प्रश्नों को देखो आप, और ये जो हम लोग प्रश्न डिस्कस कर रहे हैं ये पूरा जो टॉपिक है यूपी PCS पर केंद्रित है, न कि UPSC. और यूपी PCS पे में स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, उसी को हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे मैं कुछ प्रश्नों को लिखना चाहता हूं, इन प्रश्नों को मैं डिस्कस करूंगा। नीति शास्त्र क्या है, मानव जीवन में इसकी या तो उपयोगिता पूछे या तो भूमिका पूछे। उपयोगिता को स्पष्ट करें, सीधा सीधा प्रश्न की बात करें हम लोग। दूसरी चीज, दूसरा जो प्रश्न हम लोग डिस्कस करेंगे, लोक प्रशासन में नीति शास्त्र की उपयोगिता, उपयोगिता का वर्णन करें। तीसरा जो प्रश्न यह है, आप किस आधार पर कह सकते हैं कि नीति शास्त्र या नैतिकता प्रशासन को सुशासन में रूपांतरित कर देता है? आप किस आधार पर कह सकते हैं कि नीति शास्त्र या नैतिकता प्रशासन को सुशासन में रूपांतरित कर देते हैं?
अरे बात है। अगला क्वेश्चन नंबर चार, चले चले क्वेश्चन नंबर चार, मानकी नीति शास्त्र एवं व्यवहारिक नीति शास्त्र, व्यवहारिक मतलब अप्लाइड एथिक्स, मानकी का मतलब है नॉर्मेटिव एथिक्स। व्यवहारिक नीति शास्त्र में अंतर को स्पष्ट करें। क्वेश्चन नंबर पांच की बात करें, देखा जाए तो ये कहा जाए आधुनिक विचारधारा के आधार पर नीति शास्त्र की विवेचना करें। क्वेश्चन नंबर छह की बात करें हम लोग, अब देखो आप अगला, व्यवहारिक नीति शास्त्र में आधुनिक नैतिक समस्याएं क्या हैं? आधुनिक नैतिक समस्याएं क्या हैं? या हम नैतिक चिंता की बात करें, नैतिक चिंता क्या है? अगला क्वेश्चन हम बात करें, देखो आप क्वेश्चन नंबर सात, आप किस आधार पर कह सकते हैं कि नैतिकता सापेक्ष होती है? नैतिकता सापेक्ष होती है। अगला क्वेश्चन, धार्मिक नैतिकता एवं धर्मनिरपेक्ष नैतिकता के बीच अंतर को स्पष्ट करें। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें हम लोग, नीतिशास्त्र एवं मोरालिटी में अंतर को स्पष्ट करें। आप किसे स्वीकार करना चाहेंगे और क्यों? किसे और क्यों की बात करें हम लोग। अगला क्वेश्चन देखो आप, चलें, हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, व्यवहारिक नीतिशास्त्र के नैतिक समस्या के रूप में समलैंगिक विवाह के नैतिक औचित्य का विश्लेषण करें। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें हम लोग, न्यायालय में एआई के बढ़ते उपयोग से उत्पन्न नैतिक चिंताएं क्या हैं? उत्पन्न नैतिक चिंताएं क्या हैं? अगला क्वेश्चन नंबर बारह की बात, ठीक है, चला जाए। बारह, विवेक के संकट को उदाहरण के साथ स्पष्ट करें तथा इसके समाधान के लिए उचित उपाय बताएं। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें हम लोग। नैतिक संकट क्या होता है? ये अर्थ को स्पष्ट करें। नैतिक संकट के अर्थ को स्पष्ट करें तथा नैतिक दुविधा एवं नैतिक संकट के बीच अंतर का वर्णन करें। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें हम लोग। नैतिक पहचान क्या होती है? हो गया क्वेश्चन नंबर चौदह। नैतिक पहचान को उदाहरण के साथ स्पष्ट करें। तथा परिणामों को इंगित करें। अंत में हम क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें हम लोग कि नैतिक प्रबंधन के अर्थ एवं महत्व को इंगित करें। तथा किसी संगठन में नैतिक प्रबंधन के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति के लिए उचित उपाय बताएं। ये हम लोग पंद्रह प्रश्न डिस्कस करेंगे ethics के मीनिंग पर। और state pcs में नीति शास्त्र और नैतिकता से संबंधित केवल अर्थ, अर्थ के मीनिंग की बात करूं मैं। मेरे पहले टॉपिक की शुरुआत है नीति शास्त्र और मानवीय सहसंबंध। तो कई बार एक प्रश्न, दो प्रश्न केवल मीनिंग पर पूछा जाता है और मीनिंग से संबंधित कुछ भी पूछा जाएगा तो हम करने में सक्षम रहेंगे। ठीक है, एक बार हर एक प्रश्न का आउटलाइन में बताना चाहता हूं मैं। आउटलाइन देखो आप, गुड।
एक तरह से देखा जाए कि आखिर नीति शास्त्र का अर्थ क्या है, नीति शास्त्र कहते किसे है, क्या इसका अर्थ है, सोचो आप। मानव जीवन में उसकी उपयोगिता को स्पष्ट करें। कल मैंने डिस्कस किया था जो नीति शास्त्र है उसका जो अर्थ है नीति शास्त्र की, नीति शास्त्र ethics का हिंदी रूपांतरण है। ethics शब्द बना एथोस से, जिसका अर्थ होता है रीति रिवाज। अरे बात है, अर्थात जो ethics है, जो नीति शास्त्र है, एक दृष्टिकोण से सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, अरे बात है, प्रत्येक क्षेत्र में नियम और कर्तव्य आचरण के निर्धारण का एक मानक है, जो यह बताता है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। नीति शास्त्र हमेशा दुनिया की कोई ऐसी चीज नहीं जहां ethics की अपेक्षा न हो, तो हर एक चीज, चाहे वह पर्यावरणीय हो, चाहे वह सामाजिक हो, राजनीतिक हो, आर्थिक हो, प्रत्येक क्षेत्र में कार्यों के औचित्य के निर्धारण का मानक है यह। अरे बात है, यह आदर्श मूलक विज्ञान है जो बताता कि मेरा आचरण कैसा होना चाहिए। आप सोचो, मानव जीवन में इसकी उपयोगिता को स्पष्ट करें। यह मानव जीवन में उपयोगी क्यों है? कल के क्लास को याद कर, ये रिकॉल करो। नंबर वन, मानव जीवन के लिए उपयोगी क्यों है? नंबर वन, क्योंकि ethics मानव का मूल्यात्मक और नैतिक विकास करता है, उचित अनुचित का बोध कराता है, जिससे मानव नैतिक निर्णय लेने में सक्षम हो जाता है। पहला पॉइंट। दूसरी चीज, यह मानव को नैतिक संकट और नैतिक दुविधा से निकालने में सहायक बनाता है तथा उसके आचरण को अनुशासित, कर्तव्यनिष्ठ और मूल्य उन्मुख बनाता है। अरे बात। नंबर तीन, नीति शास्त्र के कारण ही, ध्यान दो, नीति शास्त्र के कारण ही मानव व्यक्तिगत हित और सामाजिक हित के बीच एक बेहतर सामंजस्य को बनाए रखने में सक्षम होता है, जिससे सामाजिक संघर्ष दूर होते हैं। ये सब कुछ बता चुका हूं मैं।
अरे बात है। नंबर चार, हम चौथी चीज बात करें, विवेक संगत निर्णय लेने, विवेक संगत निर्णय लेने के साथ किसी वस्तु के नैतिक मूल्यांकन की ओर मानव को उन्मुख करता है नीति शास्त्र। नंबर पांच, यह मानव को बेहतर प्रशासक, बेहतर राजनेता बनाता हो। अरे बात है, ताकि समाज का बेहतर मार्गदर्शन में सक्षम हो जाए। अरे बात है। नंबर छह की बात करें, देखा जाए यह समाज के प्रति मानव को संवेदनशील, सत्यनिष्ठ, अरे बातें बनाता है। दूसरी तरफ बदलते समय के अनुरूप लोचशीलता, यही नहीं बल्कि आधुनिक प्रौद्योगिकी के नैतिक उपयोग की ओर प्रोत्साहित करता है। याद रखना, प्रौद्योगिकी अपने आप न तो अच्छी होती है न तो बुरी होती है, मानव उसका उपयोग करता किस तरह करता है। फॉर एग्जाम्पल, न्यूक्लियर एनर्जी का सदुपयोग होगा तो मानव के लिए वरदान, और न्यूक्लियर एनर्जी का दुरुपयोग होगा तो मानव के लिए अभिशाप। फॉर एग्जाम्पल, परमाणु बम का निर्माण, अब वह न्यूक्लियर एनर्जी का दुरुपयोग करेगा या सदुपयोग करेगा, ये डिपेंड करता है कि मानव कितना नैतिक है। यदि वो नैतिक होगा तो उसका सदुपयोग करेगा, यदि वो अनैतिक होगा तो क्या करेगा। फॉर एग्जाम्पल, नॉर्थ कोरिया का शासक अनैतिक है, इसे न्यूक्लियर एनर्जी के दुरुपयोग, मिसाइलों के निर्माण की बात। बात समझ में आ गई? अच्छा, घूम फिर के वही सारे बिंदुओं का उल्लेख करना है और लिखना 125 वर्ड्स में, ये 150 वर्ड्स में। दूसरा क्वेश्चन देखो, लोक प्रशासन में नीति शास्त्र की उपयोगिता का वर्णन करें। हमेशा ध्यान दें इस बात को। आप करोगे क्या? हम नीति शास्त्र के मीनिंग बताएंगे और बताएंगे लोक प्रशासन में इसकी उपयोगिता क्या है। ये बातें आप ध्यान से सुनना इस बात को। लोक प्रशासन में उपयोगिता क्या है, ये क्यों उपयोगी है। क्लियर? नंबर दो की बात करें, नीति निर्माण और नीति के क्रियान्वयन में लोक प्रशासकों की भूमिका होती है। सारी बातें, नीति शास्त्र, नीति शास्त्र लोक प्रशासकों को नीति निर्माण और नीति क्रियान्वयन के केंद्र में जनहित को, जनहित को रखने के लिए प्रेरित करता है। पॉलिसी कौन बनाता है? ब्यूरोक्रेट। उसका क्रियान्वयन कौन करता है? प्रशासक। नीति शास्त्र क्या कहता है? देखो भाई, पॉलिसी तो बना रहे हो, पर पॉलिसी के केंद्र में कौन होना चाहिए? जनहित होना चाहिए। नंबर दो की बात, हमेशा नीति शास्त्र लोक प्रशासक को संसाधनों के सदुपयोग, संसाधनों के न्यायोचित वितरण, न्यायोचित वितरण, आ रही बातें, तथा संसाधनों तक प्रत्येक व्यक्ति पहुंच को सुनिश्चित करने के लिए प्रेरित करता है। परिणामतः, परिणामतः प्रशासन सुशासन में रूपांतरित हो जाता है।
नंबर तीन, ये नीति शास्त्रीय नैतिकता प्रशासन को सत्यनिष्ठ, कर्तव्यनिष्ठ, संवेदनशील, जनता प्रथम की भावना, अरे बातें, लोचशील, आधुनिक मूल्यों के प्रति प्रतिबद्ध, सहनशील, सहिष्णु और विनम्र बनाता है, जिससे हमेशा जिससे प्रशासक और जनता के बीच इंटरेक्शन बढ़ता है, इंटरेक्शन परिणामतः प्रशासन में पारदर्शिता, जवाबदेहिता को प्रोत्साहन मिलता है। नंबर चार पॉइंट समझ में आ रहा है? नंबर चार की बात करें, हमेशा जब यदि सभ्यता सफल होती है तो उसका मूल कारण यह है कि प्रशासन सफल है। अरे बात है, यदि सभ्यता असफल होती है तो इसका अर्थ यह कि प्रशासन के दायित्व का अंदर अनुपालन नहीं किया। नीति शास्त्र प्रशासक को कर्तव्यनिष्ठ बना करके एक सभ्य समाज के निर्माण में सहायक बनता है। अरे बात है, एक सभ्य समाज के निर्माण में सहायक बनाता है। इसलिए दुनिया के डेवलप कंट्री एक नैतिक प्रशासक के बल पर ही विकास के पथ पर अग्रसर हुए हैं। पॉइंट, ये सारी बातें। तीसरा प्रश्न, आप किस आधार पर कह सकते हैं कि नीति शास्त्र नैतिक प्रशासन, नैतिकता प्रशासन को सुशासन में रूपांतरित कर देता है? किस आधार पर कह सकते हैं? या शासन को सुशासन में, गुड गवर्नेंस में कन्वर्ट कर देता है ये? अरे बात किस आधार पर? ध्यान दो, अब मैं बता रहा हूं, नैतिकता प्रशासक को सत्यनिष्ठ और कर्तव्यनिष्ठ बनाता है, जिससे विधि के शासन को प्रोत्साहन मिलता है। याद रखना, जहां विधि का शासन होगा वहां सुशासन होगा। ये नहीं होगा, जहां विधि का शासन होगा वह सुशासन होगा। पहली बात। नंबर दो की बात करें, ये नीति शास्त्र करता क्या है? नीति सुशासन के लिए पारदर्शिता, जवाबदेहिता दोनों जरूरी है। नीति शास्त्र करता क्या है? एक प्रशासक को जनसेवक के रूप में उपस्थित कर देता है, जिससे, याद रखना, जिससे प्रशासक और जनता के बीच इंटरेक्शन बढ़ने से पारदर्शिता और जवाबदेहिता दोनों बढ़ जाता है। गुड पॉइंट है। जब घूम फिर के वही आ रहा है। नंबर तीन की बात करें हम लोग, देखो होता क्या है, ये करता क्या एक तरह से। अब पारदर्शिता होगी, सुशासन का एक नई विशेषता है पारदर्शिता और जवाबदेहिता हो जाएगा। तीसरी चीज हम बात करें, नीति शास्त्र या नैतिकता करती क्या है? हमेशा वीकर सेक्शन के प्रति ब्यूरोक्रेट को संवेदनशील बना देती है, जिससे कानून का निर्माण करते समय वीकर सेक्शन केंद्र में आ जाता है। परंतु ऐसे नीतियों का निर्माण ताकि वीकर सेक्शन का अधिकतम कल्याण हो।
सुशासन। अरे बात है। नंबर चार की बात करें, हमेशा नीति शास्त्र एक बेहतर प्रशासनिक कार्य संस्कृति के साथ नागरिक चार्टर, नागरिक चार्टर की स्वीकार्यता पर बल। आज नागरिक चार्टर होगी वहां ब्यूरोक्रेसी में डेमोक्रेटिक कल्चर आ जाएगा। आज जहां लोकतांत्रिक संस्कृति होगी वहां प्रशासन सुशासन में क्या हो जाएगा? कन्वर्ट हो जाएगा। शायद मेरी बात समझ में आ गई? अच्छा, घूम फिर के वही आ रहे हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखो आप, मानकी नीति शास्त्र और व्यवहारिक नीति शास्त्र अंतर को स्पष्ट करें। क्या अंतर है? बेसिक डिफरेंस देखो, नॉर्मेटिव ethics और अप्लाइड ethics में बेसिक डिफरेंट क्या है। मानकी नीति शास्त्र आदर्शात्मक, ये आइडियल ethics है जो बताता है क्या करना चाहिए। क्या अप्लाइड ethics में क्या है, आप क्या करते हैं। तो जो मानकी नीति शास्त्र है, मानव के, ध्यान दो, एक सिद्धांत और नैतिक प्रतिमान निर्धारित करता है, थ्योरी बताता है, एक क्राइटेरिया डिसाइड करता है, नैतिक प्रतिमान, और बताता है कि मानव को कैसा कार्य करना चाहिए। और अप्लाइड ethics क्या करता है, मानव के वर्तमान आचरण का मूल्यांकन करता है और यह बताता है कि आपका आचरण कहां तक नैतिक है। इसका मतलब है मानकी नीति शास्त्र का संबंध सिद्धांत और प्रतिमान से और अप्लाइड ethics का संबंध मानव के व्यवहारिक आचरण से है। अरे बात है। दूसरी चीज, हमेशा जो मानकी नीति शास्त्र है समय के अनुरूप सिद्धांतों को बदलता रहता है। अरे बात है, नए नए सिद्धांत, जैसे सद्गुण ethics की बात करें हम लोग, हमेशा ध्यान दें इस बात को, वर्चू ethics की बात करें, जबकि अप्लाइड जो ethics है व्यवहारिक जीवन के जितने पक्ष हैं उसमें नैतिकता की बात करता है, जैसे एनवायरमेंटल ethics, मीडिया ethics, अरे बात जेंडर ethics की हम बात करें, इसकी बात करता वो। दोनों में अंतर देखो जरा इस बात को। नंबर तीन की बात करें, जो नॉर्मेटिव ethics है, हम आदर्श की बात करें, जो आदर्श ethics है वह यूनिवर्सल होता है, पर जो अप्लाइड ethics है वह कल्चर के अनुरूप बदलता रहता है, समय के अनुरूप भी बदलता रहता है। हो सकता है आज जो ethics हो कल ethics ना हो। फॉर एग्जाम्पल हम बात करें अहिंसा परमो धर्म, अहिंसा एक नैतिक मूल्य है, पर देश की सीमाओं पर यदि युद्ध शुरू हो गया तो विरोधी सैनिकों को मारना हिंसा तो है, फिर भी वो नैतिक है।
बिल्कुल अरे बातें। तो दोनों में बेसिक डिफरेंट देखो जरा। अगली चीज, आधुनिक विचारधारा के आधार पर नीति शास्त्र की विवेचना करें। आधुनिक विचारधारा के आधार पर, अरे बातें। अच्छा, आधुनिक विचारधारा के आधार पर जो नीति शास्त्र क्या क्या है, ध्यान सुनना। आधुनिक विचारधारा के आधार पर जो नीति शास्त्र, ठीक है, एक नया ethics उभर रहा बहुत तेजी के साथ, जिसमें मार्क्सिज्म ethics की बात की जा रही है। मार्क्सिज्म ethics, मार्क्सवादी ethics की बात की जा रही है। और मार्क्सवादी जो ethics है, एक नैतिक समाज के निर्माण के लिए वर्गविहीन, शोषण विहीन समाज के निर्माण की बात करता है और कहता है कोई कॉमन इंटरेस्ट नहीं होता। अरे बात है, वर्गीय हित होता है, अमीरों का अलग इंटरेस्ट, गरीबों का अलग इंटरेस्ट। यदि इथिकल सोसाइटी का निर्माण करना है, इथिकल सोसाइटी, नैतिक समाज का निर्माण करना है, आपको वर्गविहीन, शोषण विहीन समाज का निर्माण करना होगा। अरे बात है, पहली बात, जेंडर ethics क्या है, लैंगिक नीति शास्त्र क्या है, ठीक है। लैंगिक नीति शास्त्र कहता क्या है हमेशा कि प्रत्येक व्यक्ति की पहचान, प्रत्येक व्यक्ति की पहचान, अरे बात है, लिंग के आधार पर नहीं, एक इंसान के रूप में होनी चाहिए और महिलाओं को पुरुषों के बराबर अधिकार मिलना चाहिए। हमेशा ध्यान दीजिए इस बात, बराबरी का अवसर मिलना चाहिए, जेंडर ethics. और जितनी भी परंपराएं हैं जहां महिलाओं के साथ भेदभाव, उसका निषेध होना चाहिए, जेंडर ethics हो जाएगा। कोई दिक्कत? आप एक बात हमेशा ध्यान देने इस बात को, एक तरह से देखा जाए तो फ्रायड का ethics है ये आधुनिक विचारधारा में, फ्रायड का ethics वो सुपर ईगो की बात करते हैं वो। अरे बातें जो कहने के समाज से व्यक्ति को मिलता है, तो कहते हैं ईगो से अहम समाप्त होना चाहिए। फ्रायड इसी पर उनकी पूरी ethics केंद्रित है। आगे देखो, आधुनिक नीति शास्त्र में आधुनिक नैतिक समस्याएं क्या है, आज की नैतिक समस्या क्या है। पहली नैतिक समस्या है, आपने देखा होगा, इथिकल समलैंगिक विवाह, एक इथिकल समस्या है यह।
नंबर दो, सरोगेसी, यूथेनेसिया, इच्छा मृत्यु। अरे बातें एक नैतिक समस्या है। आधुनिक तकनीक का उपयोग तो हो रहा है, पर वो तकनीक का दुरुपयोग कैसे हो रहा है? सोशल मीडिया बड़ी अच्छी बात है, पर एक नैतिक चिंता, एक सोशल मीडिया का दुरुपयोग शुरू हो गया है और बच्चों का मन प्रभावित हो रहा है। नहीं, एक नैतिक समस्या है सोशल मीडिया, जिसको देखो हद ये हो गई, एक छोटा सा बच्चा जो है ना, जो एक साल का है, वो भी मोबाइल पाते चुप हो जा रहा है, दूध भी पीता जब उसको मोबाइल दे दिया जाता है। <laughs> अरे बात है, एक नैतिक समस्या है यार। और उसे भी वो लोगों के बीच रहना नहीं चाहता छोटा बच्चा, उसको भी क्या लगता है? सोशल मीडिया। हाँ हाँ बिल्कुल नहीं, अब वो दे दो तो दूध पी लेगा। हाँ बिल्कुल। <laughs> ये स्थिति है, ये आधुनिक नैतिक समस्या है। इसमें मैं केवल चर्चा करूंगा समलैंगिक विवाह पर। बहुत सारे नैतिक इशू हैं, हम केवल पॉइंट सबकी गिना दूंगा, चर्चा पांच पांच पॉइंट, आंसर को फ्रेम करूंगा केवल समलैंगिक, क्योंकि इसमें मुद्दा समलैंगिक विवाह चल रहा है। ठीक है, अगला देखो जरा, आप किस आधार पर कह सकते हैं कि नैतिकता सापेक्ष होती है? नंबर वन, नैतिकता का निर्धारण सार्वजनिक हित के आधार पर, और सार्वजनिक हित परिवर्तनशील है। यदि सार्वजनिक हित परिवर्तनशील होगा और नैतिकता का निर्धारण सार्वजनिक हित के आधार पर होगा तो स्वाभाविक है नैतिकता भी क्या होगी, सापेक्ष होगी। क्लियर हो जाएगा। नंबर दो की बात करें, एब्सोल्यूट एथिक्स होती ही नहीं, एब्सोल्यूट मॉरलिटी होती ही नहीं, क्योंकि निरपेक्ष नैतिकता होती तो आदि मनुष्य भी नैतिक होते, पर जब मानव जात का पदार्पण हुआ तो नैतिकता नाम की कोई चीज थी ही नहीं। नैतिकता का उद्भव बाद में हुआ और समय के अनुरूप अब देखा होगा नैतिकता लगातार डेवलप होती चली गई और मॉडिफाइड होती चली गई। तीसरी चीज, नैतिकता के निर्धारण में कल्चर की बहुत बड़ी भूमिका होती है और अलग अलग समुदाय कल्चर के अकॉर्डिंग एथिक्स अलग अलग है। फॉर एग्जाम्पल, आप बीमार हो तो एक पेशेंट को डॉक्टर ड्रग्स भी देता है, कई ऐसे इंजेक्शन जिसमें ड्रग्स होता है, जो पेन किलर वो भी क्या ड्रग्स होता है, वो सोने के लिए जो दवाएं दी जाती है वो भी क्या है, वो ड्रग्स है। ड्रग्स लेना अपने आप में अनैतिक है, पर कोई व्यक्ति बीमार हो तो पेशेंट को ड्रग्स देना नैतिक हो जाता है।
समझ में आ रही बात है? मैंने कहा जोधपुर में एक एग्जाम्पल, जब भी कोई शादी विवाह का फंक्शन होता है ना, तो सोचो आज बारात जाने वाली है, लोग दो दिन से मेहनत करते हैं, तो बारात के दिन जितने भी लोग हैं सबको अफीम दी जाती है, छोटा छोटा, और उसे कल्चर माना जाता है। मुझे भी दिया गया, मुझे कहा ये क्या है, कहा खाइए बहुत टेस्टी है। तो मैंने ले करके, तो बगल में एक लड़का कहा नहीं सर ये अफीम है, और वहां सभी लोग, लड़का स्वयं अफीम लिया, तो छोटा सा टुकड़ा मैं लेके पॉकेट में रख लिया ताकि उनका अपमान ना हो, अब बाद में फेंक दूंगा। तो जब ट्रेन में चढ़ने लगा तो लड़का का अफीम पॉकेट में रख उसको निकाल के फेंक दीजिए, पुलिस चेक करेगी। छोटा सा टुकड़ा था, वो नैतिक, वहां के लोग उसे नैतिक मानते हैं, हम लोगों ने क्या माना उसे, अनैतिक। तो उनका ये कहना था कि हम सभी लोग दवा के रूप में लेते हैं, एनर्जी, हरी बात है, टेबलेट के रूप में लेते हैं, और जो थकान दूर हो जाती है, और चूंकि पूरी रात काम करना लोगों को, हर कोई क्या करेगा। अच्छा, उसमें जितनों की दीक्षा वृद्ध हो या पंद्रह साल का बालक हो, सभी को दिया जा रहा है। और वहां से आगे जाओगे मंदसौर अफीम की खेती होती है। एक स्टूडेंट ऐसा, एक ऐसा स्टूडेंट जिसके घर वाले भेड़ चराने का काम, भेड़ समझते हैं ना, वो पूरा घूम के भेड़ चराते हैं, वो IAS तैयारी ऑलरेडी वो वो भी है, प्रोफेसर हो गया वो। अब सोचो वो अपने घर ले गया, जहां गया था मैं, उसके घर में केवल भेड़ बधी हुई थी, और वहां भी गया तो अफीम। फिर आप बारात में एक अफीम थोड़ा सा टुकड़ा ले लीजिए आप। खैर, उसे नैतिक बातें समझ में आ गई, सिंपल चीजें। इसका मतलब है नैतिकता सापेक्ष होती है, एब्सोल्यूट नहीं होती। यही चीज है ये। अगला देखो आप, अब बोलो आप। <laughs> तो पहली बार दिक्कत नहीं होती है, और दो तीन बार खा लो तो आप क्या बन जाओगे, फिर आदत छूटती नहीं है। नहीं, अब देखो एक छोटा सा एग्जाम्पल लो। जब शरीर को जिससे आराम मिलता है ना, शरीर हमेशा उसी का अपेक्षा करता है। मैं घर गया हूँ, बीस दिन आराम किया हूँ, आने में बड़ी दिक्कत हुई, पढ़ाने में बहुत दिक्कत हो रही है मुझे। अब धीरे धीरे मैं लय में आ रहा हूँ मैं। आप सोचो आप। <laughs> अब देखो, धार्मिक नैतिकता और धर्मनिरपेक्ष नैतिकता के भी अंतर को स्पष्ट करें। धार्मिक नैतिकता, अरे बात है, एक प्रकार का ईश्वरीय नियम है, अतः नैतिकता धर्म पर निर्भर होती है, और धर्मनिरपेक्ष नैतिकता के लिए ईश्वर की कहीं कोई आवश्यकता नहीं है।
नंबर दो, धार्मिक नैतिकता का जो स्रोत है वो धर्म ग्रंथ होते हैं, जबकि धर्मनिरपेक्ष नैतिकता का जो स्रोत है वो समाज होता है। नंबर तीन, वहां क्या नैतिक है क्या अनैतिक है, इसका जो निर्धारण है वो धार्मिक नियमों के आधार पर होता है, यहां समाज कल्याण के आधार पर होता है। धर्मनिरपेक्ष नैतिकता में समाज कल्याण के आधार पर होता है। वहां धार्मिक नैतिकता का पालन क्यों? क्योंकि स्वर्ग मिलेगा, अन्यथा नरक में जाना होगा। धर्मनिरपेक्ष नैतिकता का पालन क्यों? ताकि एक बेहतर समाज का निर्माण हो, एक अच्छे इंसान का निर्माण हो। बातें समझ में आएगी? हमेशा दोनों में अंतर देखो जरा। अगला, नीति शास्त्र एवं मोरालिटी में अंतर को स्पष्ट करें। आप किससे स्वीकार करना चाहेंगे और क्यों? नीति शास्त्र एवं मोरालिटी, नैतिकता में अंतर। मैं थोड़ा सा एथिक्स, नीति शास्त्र अंग्रेजी में एथिक्स कहते हैं। एथिक्स बना एथोस से, एथोस का अर्थ होता है रीति रिवाज। मोरालिटी जो बना मोरेस से, और मोरेस का अर्थ होता है रीति रिवाज। इस प्रकार दोनों तो पर्यायवाची हैं, पर दोनों में अंतर है। नीति शास्त्र एक प्रकार का कहा जाता समाज द्वारा स्वीकृत एक आचरण नियमावली है, जबकि नैतिकता उचित अनुचित का मानक है। नीति शास्त्र का जो स्रोत वो समाज है, जबकि नैतिकता का जो स्रोत वो इंट्यूशन है। नीति शास्त्र का उल्लंघन करने पर समाज की आलोचना का शिकार होना पड़ता है, नैतिकता का उल्लंघन करने पर प्रायश्चित होता है। अरे बातें, जो नीति शास्त्र है वो सांस्कृतिक मानकों से संबंधित है और अलग अलग समुदाय कल्चर में एथिक्स अलग अलग होता है। पर नैतिकता क्योंकि उचित अनुचित का मानदंड है तो सांस्कृतिक मानकों से परे होता है। क्या हुआ प्रभात? हाँ हाँ, भुवनेश को सो रहा है क्या भुवनेश? अच्छा, हो सकता है चिंतन कर रहा हो। <laughs> अब सोचो आप किसे स्वीकार करना चाहेंगे और क्यों? अरे बात है, सच तो दोनों जरूरी है, क्योंकि नीति शास्त्र के अनुपालन से अच्छे राजनेता, अच्छे प्रशासक पैदा होते हैं और नैतिकता के अनुपालन से अच्छे शिक्षक, अच्छे अभिभावक। लेकिन इन दोनों के दृष्टिकोण से देखा जाए तो मॉरलिटी ज्यादा अच्छा है, क्योंकि उचित अनुचित का मानक है ये, और समानता यूनिवर्सल होता है। हाँ, नैतिकता का एक पार्ट है, लेकिन दोनों में अंतर तो है ही, दोनों में अंतर है। दोनों में से किसको स्वीकार करना चाहेंगे?
मैं बताऊं, नीति शास्त्र सांस्कृतिक मानक की बात, जबकि नैतिकता का सांस्कृतिक मानकों से कोई रिलेशन नहीं होता। और जहां कल्चर से रिलेशन होगा ना, वह नैतिकता परिस्थिति सापेक्ष होगी, और जहां परिस्थिति सापेक्ष होगी वह नैतिक संघर्ष शुरू हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, इस्लामिक कल्चर कहता है कुर्बानी नैतिक है, जैन समुदाय कहता है कुर्बानी अनैतिक है। ये क्यों? ethics. जबकि मॉरलिटी कहती है ना, प्रत्येक जीव का कल्याण प्राथमिक है, हत्या किसी भी रूप में हो। हाँ हाँ, ये क्या सर, सामाजिक नियमों का अनुपालन अवश्य करेगा। अगला चीज, व्यवहारिक नीति शास्त्र के नैतिक समस्या के रूप में समलैंगिक विवाह के नैतिक औचित्य का विश्लेषण करें। समलैंगिक विवाह, समान सेक्स के बीच विवाह, तो व्यवहारिक नीति शास्त्र के नैतिक समस्या के रूप में समलैंगिक विवाह के नैतिक औचित्य का विश्लेषण करना है। कुछ लोग इसे नैतिक मानते हैं क्योंकि यह स्वतंत्रता को, गरिमा में जीवन को अपने अनुसार जीवन जीने की स्वतंत्रता देता है, तो लोग इसे नैतिक मानते हैं। मानवाधिकार घोषणा पत्र में भी इसे मान्यता दी गई है। ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन 1948 में इसे मान्यता दी गई है। और जहां मानवाधिकार घोषणा पत्र में मान्यता दी जाएगी वो नैतिक होगा। सुप्रीम कोर्ट ने इसे गैर कानूनी नहीं माना और इसे अपराध की श्रेणी में नहीं रखता है। हमेशा जानते इस बात को। और दुनिया के अनेक ऐसे देश हैं जहां समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता दी जा चुकी है, अतः नैतिक है। लेकिन नैतिक औचित्य का विश्लेषण पर दूसरे नजरिए से देखा जाए तो अनैतिक है। क्यों? क्योंकि पारिवारिक मूल्य और वैवाहिक मूल्य का खंडन कर देता है, यह समाज के ताने बाने को क्या करता है, बिगाड़ देता है। यह अप्राकृतिक है। यह अरे बात है। और परिवार के सदस्यों के बीच जो इमोशनल अटैचमेंट है उसको खत्म कर देता है यह। बल्कि परिवार, समाज का जो मूल आधार है परिवार, उस पर चोट करता है यह। इसलिए क्या है यह अनैतिक है। अगली चीज, न्यायालय में एआई के बढ़ते उपयोग से उत्पन्न नैतिक चिंताएं क्या है? यहां भी देखो कुछ न कुछ नैतिक चिंता तो है ही। और क्या नैतिक चिंता है देखा जाए तो, अच्छा एक और चीज मैं करना चाहता हूं कि यदि केवल प्रौद्योगिकी आया, यहां न्यायालय के संदर्भ में और आपराधिक कानून तीनों लागू हो चुके हैं, इसलिए हो सकता है यहां प्रश्न पूछा जाए। ठीक है, तो नैतिक चिंता देखो क्या चीज है ये। पहली नैतिक चिंता बात करें, हमेशा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के जो उपकरण है ना, उपकरण, उसमें पारदर्शिता का अभाव है। और कई बार इनके जो डिसीजन होते हैं मनुष्य की समझ से परे होते हैं। यह नैतिक चिंता है। दूसरी चीज, कई बार इनके निर्णय अशुद्धि, भेदभावपूर्ण परिणाम, रीजन क्या चीज है, ये निर्णय सही तो देता है, बड़ी अच्छी बात है ये, लेकिन वो व्यक्ति किस परिस्थिति में अपराध किया। बोदा कहता है डिसीजन देते समय, बोदा फ्रांसीसी विचारक, अब निर्णय देते समय ये देखो किस परिस्थिति में किया उसने, अपनी रक्षा के लिए किया या सामने वाले क्षति पहुंचाने के लिए उसने कदम उठाया है। बिल्कुल हमेशा, और कई बार यह पूर्वाग्रहों के प्रति संवेदनशील होता है, याद रखना। और हमारे तमाम सूचनाओं में बहुत सारी पूर्वाग्रह है, हो सकता पूर्वाग्रहों को क्या कर ले, ये अडॉप्ट कर ले। तीसरी चीज हम बात करें, कई बार क्या होता है, दिक्कत ये कि जब एआई निर्णय देता है, अनेक ऐसे डेटा है जिसकी गोपनीयता का ख्याल रखा जाता है, और हो सकता है वहां तक एआई पहुंच न पाए, तो डिसीजन कैसे देगा वो। अगली चीज, हमेशा दिक्कत क्या चीज है, ये जब डिसीजन देगा तो मानवाधिकार और मौलिक मूल्यों के जोखिम की नई चिंताएं पैदा हो सकती हैं। ये नैतिक चिंता है यह। सारी बातें। कारण क्या है कि जब इन डिसीजन देगा ना, जो तथ्य उपलब्ध उस पर ध्यान देगा वो। लेकिन एक प्रश्न, तथ्यों को जिसने कलेक्ट किया है वो कितना सही है, क्या वो निष्पक्ष है? एआई को वहां तक पहुंच हो पाएगी? नहीं हो पाएगी। जो डेटा होगा उसी के आधार पर डिसीजन देगा। हो सकता है डेटा का कलेक्शन ही निष्पक्ष ना हो। इसलिए यूनिसेफ ने एक रिपोर्ट जारी की है और यूनिसेफ ने यह कहा है कि न्यायालय के क्षेत्र में, न्यायिक क्षेत्र में जब एआई का उपयोग करो तो फिर निष्पक्षता को ध्यान दें, और निष्पक्षता को बनाए रखने के लिए उसने कुछ गाइडलाइन निर्धारित किया है। गाइडलाइन यूनिसेफ ने, जिसकी बात हम लोग करेंगे। अगली चीज, विवेक के संकट को उदाहरण के साथ स्पष्ट करें, इसके समाधान के लिए उचित उपाय बताएं। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ, नहीं है, लेकिन कानून के आधार पर निर्णय तो देगा, पर जब गवाह अपने विचार को व्यक्त करेंगे निर्णय तभी तो देगा वो। हो सकता है गवाही पक्षपातपूर्ण हो, गवाह ही, जो गवाह या पुलिस जिस डेटा को कलेक्ट कर रही है वो डेटा का एनालिसिस करेगा और डिसीजन देगा। हो सकता है पुलिस बिक चुकी हो। हाँ, कोर्ट, मुद्दा तो यही है ना, पर कई बार क्या करता है मानव, क्या करता है, संवेदनशील होता है। कई बार इस पर केस को देखता है, परिस्थिति को देखता है, किस परिस्थिति में अपराध किया गया, पर कई बार पुलिस पर क्वेश्चन मार्क उठा देता है, उसका डेटा गलत हो सकता है, पर एआई ऐसा नहीं करेगा। हाँ बिल्कुल, ये बात बिल्कुल है, पूरी दुनिया में चल रहा है ये। क्या इंडिया में विधि की उचित प्रक्रिया नहीं चल रही है? बिल्कुल। कहानी समझ में आ गई। अगली चीज, विवेक के संकट को उदाहरण क्या बताओ। विवेक का संकट होता क्या है? जब उचित और अनुचित के बीच हम भ्रमित हो जाते हैं, सही गलत के संदर्भ में हम भ्रमित हो जाते हैं, निर्णय नहीं ले पाते, या हम डिसीजन लेते हैं तो लगता है ये हमने कुछ गलत किया है। यही है विवेक का संकट। अरे बात है, हम सही निर्णय ले ही नहीं पाते, हम ये निर्णय नहीं ले पाते कि क्या गलत है और क्या सही है। तो सही और गलत के बीच हम जब भ्रमित हो जाते हैं तो उसे कहा जाता है विवेक का संकट कहा जाता है। शायद मैंने पहली क्लास में एक एक चीज समझाया हूं, घंटों इसी पर लेक्चर लिया है विवेक के संकट पे विथ एग्जाम्पल। और आज जितना भी क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं ना, जो तीन दिन मैंने क्लास लिया उसी में सारा क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं मैं, जो तीन क्लास लिया मैंने। अच्छा, उदाहरणों के साथ की बात करें, विवेक के संकट की बात करें तो उदाहरणों के साथ बताना है। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं विवेक के संकट का। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूं, अक्सर देखो मेडिकल क्षेत्र में विवेक का संकट पैदा हो जाता है। बातें समझ में आ रही? आप कई बार नौकरशाही में, ब्यूरोक्रेट हो, प्रशासन में हो, तो विवेक का संकट पैदा हो जाता है। सैन्य सेवक भी कई बार जो सेना में है वो भी विवेक के संकट का सामना करते हैं वो। लेकिन प्रश्न यह है कि हल करने का तरीका क्या है। और जब भी आप विवेक के संकट से हो तो सबसे बड़ी चीज तो यह है कि विवेक के, के संकट से निकलने का रास्ता यह है कि जो परिस्थिति है उसके सभी आयामों पर ध्यान दिया जाए, डायमेंशन पर भी ध्यान दिया जाए और सार्वजनिक हित का आधार पर निर्णय लिया जाए।
हरी बात है, सार्वजनिक हित के आधार पर स्वयं का मूल्यांकन करें। वो हमेशा जब व्यक्ति भ्रम की स्थिति में खड़ा हो जाता है ना, कुछ समय के लिए मौन व्रत धारण कर ले, ध्यान को केंद्रित कर ले और ये सोचे तो जो यदि वह होता उस जगह तो क्या करता वो, निकलने का जो रास्ता है उसका, जिसकी चर्चा हम लोग करेंगे। अगला देखो जरा, नैतिक संकट क्या है? जब आपको अनैतिक कार्य करने के लिए मजबूर कर दिया जाए, अनैतिक जब कार्य करने के लिए मजबूर कर दिया जाएगा तो उसे कहते हैं इथिकल क्राइसिस कहा जाता है उसको, उसे नैतिक संकट कहा जाता है। अरे बात है, कहता है नैतिक दुविधा नैतिक संकट के बीच अंतर बताना आपको। नैतिक दुविधा में दो समान मूल्य होते हैं, दोनों मूल्य नैतिक हैं, उसमें किसी एक को चुनना है। और नैतिक संकट में क्या होता है, आपको अनैतिक कार्य करने के लिए मजबूर कर दिया जाता है, उसे नैतिक संकट कहा जाता है। अगली चीज देखो आप, नैतिक पहचान को उदाहरण के रूप में स्पष्ट करें। सिंपल चीजें देखा जाए, नैतिक पहचान क्या होती है? जब व्यक्ति के प्रत्येक डिसीजन में नैतिक मूल्य प्राथमिक हो जाए, अर्थात जब कोई व्यक्ति निर्णय लेते समय नैतिक मूल्यों को महत्व देने लगे, नैतिकता को प्राथमिकता देने लगे, तो उसे कहते हैं नैतिक पहचान। एग्जाम्पल, मानवाधिकार कार्यकर्ता। मानवाधिकार कार्यकर्ता देखा होगा केवल जनता के अधिकारों के लिए लड़ते हैं, एक नैतिक पहचान। पर्यावरणविद जो पर्यावरण संरक्षण के लिए, सामाजिक न्याय के पैरोकार, चाहे नेल्सन मंडेला हो चाहे अंबेडकर हो, क्योंकि इन लोगों की पहचान नैतिक पहचान के रूप में होती है। कोई परोपकारी। प्रश्न ये है, नैतिक पहचान पर बल देने का परिणाम क्या होगा? सोचो, हर व्यक्ति अपनी पहचान नैतिक मूल्यों के आधार पर करने लगे तो हमेशा नैतिक निर्णय लेगा, समाज में संघर्ष नहीं होंगे, संसाधनों का न्यायोचित वितरण होगा, न्यायपूर्ण समाज का निर्माण होगा, समाज में भेदभाव नहीं होगा, न तो कोई अमीर होगा न तो कोई गरीब होगा। अरे बात है, उस समाज में कानून की आवश्यकता होगी नहीं, क्योंकि नैतिकता का इतना ज्यादा विकास हो जाएगा कि लोग अपराध नहीं करेंगे। एक चीज सोचो, समाज का प्रत्येक सदस्य नैतिक निर्णय लेने लगे, अनैतिक कार्य को छोड़ देगा, गलत कार्य को छोड़ देगा, और जब गलत कार्य को छोड़ देगा तो अपराध नहीं होंगे, अपराध नहीं होंगे तो पुलिस प्रशासन की आवश्यकता भी क्या होगी, खत्म हो जाएगी। अरे बात है, तो इच्छा से लोग कानून का पालन करेंगे। सच तो ये है, एक राम राज मूर्त रूप लेगा। न तो कोई इतना अमीर होगा कि किसी को खरीद सके, न तो कोई इतना गरीब होगा कि अपने आप को बेच सके।
बातें समझ में आ गई? अगली चीज देखो आप, नैतिक प्रबंधन के अर्थ और महत्व को इंगित करें। अर्थ और महत्व दोनों को बताना है। और नैतिक प्रबंधन का अर्थ क्या है? नैतिक मूल्यों के आधार पर किसी संगठन में प्रबंधन, अर्थात यह कहा जाए उस ऑर्गेनाइजेशन में लोकतांत्रिक मूल्यों को महत्व और संगठन के प्रत्येक कर्मचारी को महत्व देना। इसका महत्व क्या है? जब एथिकल मैनेजमेंट होता है ना, तो ऑर्गेनाइजेशन में विश्वास को प्रोत्साहन मिलता है। जो डिसीजन होते हैं वो सस्टेनेबल होते हैं और ऑर्गेनाइजेशन का प्रत्येक कर्मचारी उसे एक्सेप्ट करता है, लोग उसका अनुपालन करते हैं। उस ऑर्गेनाइजेशन में सुशासन, कर्मचारियों का मनोबल बढ़ता है और जोखिम प्रबंधन क्या होता है, आसान होता है। हाँ हाँ, वो मैं निगेटिव अर्थ में मीडिया मैनेज, ये पॉजिटिव है। नैतिक प्रबंधन का मतलब क्या? नैतिक मूल्यों के आधार पर प्रबंधन। और नैतिकता का प्रबंधन का मतलब क्या होता है? नैतिक मूल्यों को मैनेज करना, वो नकारात्मक है। हाँ ठीक है, इथिकल मैनेजमेंट अलग है और द मैनेजमेंट ऑफ ethics अलग है। कहीं ना कहीं समझौता करना पड़ता है। यही है शायद क्वेश्चन समझ में आ गई होगी, फ्रेम तो समझ में आ गया होगा। अब हम बात करें, चलो अब हम बात करते हैं, हम्म, क्वेश्चन को फ्रेम करते हैं।